नमस्ते, RSP Groupon School की YouTube Channel के आपका स्वागत है, आप में आपके लिए लेकर रहे हूं पक्षा फिर्स का Chapter 7, जिसका नाम है बाद आया उस रात, बच्चो जैसा कि आपको नाम से मालूम चल रहा है कि बाद आया उस रात, ये एक घटना है, जो बाद गाउं में उस आया है, तो उस पहले कविता का बाचन करते हैं, इसके बाद उसका हाथ समझेड़ी, उस शुरू करते हैं, वहाँ अपन दीन के वर्द गये फिलना एक रोच, बाद उदर की तो रहता है, बाबा उसके दो बच्चे हैं, बाद की सारा दिल पहला देती है, बाद या तो सोता है, या के साथ खेटा थे तो बचों इस चजिदा में आप प्रदै कि जो दो बच्चे आपस में बाबाब कर रहे हैं तो बाबा को अपनी बात बता रही है या उसके बाबा की सामने कर रहे हैं उसके वह कहरें कि बाबा जो बाब है वो उधरी रहता है जहां पर हम एक दिन गए थे वो बाब महीं पर रहता है बाबा उसके दो बच्चे हैं वो कहरें कि बाबा जो बाब है जो गाओं के अंदर जो बाब साय है उसके दो बच्चे हैं अब बाखिन सारा दिन पहरा देती है अब बाखिन जो है सारा दिन पहरा देती है यानि उन बच्चों की जो बाब के दो पहरा दिना की अब भी शुरक्षा के लिए असपास घूंती रहती है या बच्चों के साथ खेलता है अब बच्चे बता रही है कि बाध है भूय वे आपन तो सारे दिन सोता रहता है या फिर जब उसकी बते हैं उंके साथ खेंता रहता है तो देख़ा लिशामेन इस कृणता में बत शियुक्रा के साथ अपने बावा को बता रही है तो एक बार हम इसमें शब्दा आर्ट करने चब्स देख देते हैं इसमें है अपन, वक्त, रोज, और पहरा देना यही हमारे शब्दा आर्ट भी है जो मैंने आपको यहाँ पर लिखके दिये हुए है तो अपन का आर्ट होता है हम अपन का मतलब है हम, वक्त, समय, रोज, प्रति दिन, पहरा, सुरक्षा के लिए आस-पास गुंगना तो यह हमारे शब्दा आर्ट भी है अब बच्चों आप सब क्या करेंगे इस कविता का दुबारा वाचन करेंगे और इन शब्दों को सही तरह से उचारिक करने की कोशिश करेंगे ताकि आपको अग जब यह पढ़ें या आप कोई और भूब भी पढ़ते हैं तो आपको पढ़ने में कोई दिकर ना आए